पुर्ण अमबेड कर जी में पुर्ण अमबेड कर जीए आपका क्या मानना है जी मैं इसी मुद्द्ध को लेकर बात कहना चाहती हूं कि जो यह लव जिहाद और भगवा अतंगवाद की बात लेकर बताना चाहती हूं कि एक दरफ लव जिहाद के उपर किसी 50 साल के बुजुर्ग को मार देते हैं लव जिहाद जो की एक यंग ब्लेड में होता है जाधातर और मैं आपको लव जिहाद बता देना चाहती हूं कि लव जिहाद होता क्या है कि एक हिंदु और एक मुस्लिम लड़की दोनों प्यार क आस्था के नाम पर इनकी बहु बेटियों को जो यह जादात्पर नहीन आस्था के चक्क रूहें को इसलिए Չस पेर उसमें विश्वास करती है पूझा पार्ट में जादा है और िनल्जाकर भो फुस जती हमा ंम मुस्लिम के लिए तो आप संबूनात तयार करते हैं, तो यह जो जिखसित जी है, इनके लिए कोई संबूनात अभी तक उभर कर क्यों नहीं आया? यानि के ये लोग एक जात को टार्गेट करते हैं और उनको कहीं न कहीं एक अपनी गंदी विचार धारा के अनुसार एक सोचिस अंजी साजिस के अनुसार उनको मरवाने का काम कर रहे हैं अमेडकर जी मैं जानना चाहता हूं कि जब बहुजन समाज के अंदर या दली समाज की अंदर पच्चे पैदा होते हैं उनका नाम खुद नहीं रख सकते तो उनकी तरक्की कैसे होगी नाम रखवाने के लिए भी जिनका नाम ले रही हैं उनके पास जाना पड़ता है देखिए मैं आपको एक बात बता दू ये आपके जो साइद आपको पता नहीं है कि अब जो लोग है वो बाबा साब को पढ़ चुके हैं और अब इनोंने इनका बहिस्कार कर दिया है लेकिन जो लोग अभी भी इनके चक्रों में फसे हैं तो उनको जो ये बाबा जो बैठे कर रहे हैं कि सायद सायद ये आंदोलन देखकर जो बहु बेटिया हैं जो बहने हैं वो समझ जाए कि आज हमारी इज्जत सेफ नहीं है इन बाबाओं के पास तो इनको मैं कहना चाहती हूं कि आप अपने महापुर्सों को पढ़ो बाबा साहब को पढ़ोगी तो जितनी ड समाशन zasak जिन्दा है कि इस तागत ओका मिरा आपने महापुर्सो की तागत दिखा देना चाहते हैं यहाँ पर कुछ हमारे प्रसासन के लोग क्लिए इस कम यह समें कि तागत आज हम यहाँ पर कड़े हुए हैं वार्ष्ण सेट्ग चार्ष्ण चार्ष्ण सेट्ग ये लोग्ण सब्स्क्राइबर अर्ष्ण सेट्ग कि पर जिए भॉप फॉप्पर लोग्त